सरकारी जमीन पर एक बार फिर धनले से शुरू हुआ गार्नेट का अवैद खनन सरकारी जमीन बनी खनन माफिया की जागी खनन माफियाओं के होसले बुलंद प्रभावी कार्यवाही के अभाव में खनन माफियाओं के होसले बुलंद बेखॉफ खनन्माफिया धडले से कर रही हैं अव्यद खनन्ग प्रशासन हुआ खनन्माफियाओं के प्रभाव के आगे नतमस्तक सरवाड सत्ता के परिवर्तन होते ही शहर के राजनेतिक संरक्षन प्राप प्रभावशाली खनन माफियाओं के प्रभाव के आगे प्रशासन के नत्मस्तक होकर मुखदर्शक की भूमी का अदा करने एवं प्रभावी कार्यवाही के अभाव में शहर में खनन माफियाओं ने शहर के चापरी मार्प के दाहिनी तरफ पोल्ट्री फार्म की दक्षन दिशा में स्थित सरकारी जमीन पर एक बार फिर अंतराश्चिय स्तर पर ख्याती प्राप बेशकीमती गारनेट का धनले से अवैद खनन शुरू कर भूगर्ब में छिपे। अनमोल खजाने को लूटना शुरू कर दिया है जिससे जहां आमजन में जबरदस्त रोश व्याप्त है वहीं मौके पर हाथसे की संभावनाय बनी हुई है। इस संदर्ब में मिली जानकारी के अनुसार शहर के रीको क्षेतर की दक्षन दिशा में ताजपुरा च्षापरी मार्क के दाहीनी तरफ पोल्टरी फांग की दक्षन दिशा में स्थित सरकारी जमीन पर खनन माफियाओं द्वारा एक बार फिर बेखोफ होकर धनले से कीमती गार्नेट का अवैद खनन कर सरकार को भारी आर्थिक चुना लगाना शुरू कर दिया है। इस क्षेत्र में गार्नेट के अकूत भंदार होने के कारण खनन माफिया प्रशासन से भी नहीं डर रही है। के विरुद प्रभावी कार्यवाही नहीं की गई वही राज में सत्ता के परिवर्तन होने के बाद एक बार फिर खनन माफियाओं ने बेखोफ होकर उक्त सरकारी जमीन पर गार्नेट का अवैद खनन करना शुरू कर दिया है। वही खनन माफिया अकूत संपत्ति कमाने के चक पर रातरी के सननाटे में तोर्च एवं पेट्रोमैक्स की रोशनी में जमीन से होने वाले भूमिगत पानी के रिसाव के बीच गरीब मज़ूरों को खदान एवं सुरंग में उतार कर गार्नेट का धनले से अवैद खनन करवा रहे हैं। यदि गार्नेट के अवैद खनन क के दोरान खदान धै जाए तो न केवल बड़ी जन्हानी हो सकती है बलकि प्रशासन के अधना से लेकर आला अधिकारी नप जाएंगे और ऐसा हो गया तो फिर जिम्मेदारी किसकी होगी शायद स्थानिय प्रशासन को किसी बड़े हादसे का इंतजार है। उक्त स्थल पर आगे प्रशासन नत्मस्तक होकर महज मुखदर्शत की भूमी का निभा रहा है। यहां का प्रशासन खनन माफियाओं के खिलाफ कार्यवाही करने में पूर्णत्या असाय नजर आ रहा है वही बारिश के मौसम के दौरान यह खदान पानी से लबालब भर जाएगी और चा बाहराल खनन माफिया उक्त सरकारी जमीन पर धनले से अवैद खनन कर चांदी कूटने में लगे हुए है। सोमवार को नवजोती टीम द्वारा खनन स्थल पर पहुचकर जब खोदी गई खदान सुरंग के फोटोग्राफ्स लेकर इस मामले को कवरेज किया। इस संदर्ब में मीडिया टीम द्वारा खनन स्थल पर पहुचकर गिरदावर महावीर प्रसाद खटीक हलका पटवारी लक्ष्मी नारायन शर्मा से फोन पर बात कर उक्त सरकारी जमीन पर किये जा रहे गारनेट के अवैद खनन के बारे में जानकारी प्रदान की जिस पर गिरदावर श्री खटीक एवं हलका पटवारी श्री शर्मा ने इस मामले में उच्चाधिकारियों को अवगत करवा कर कार्यवाही करने का आश्वासन दिया। गारनेट का खनन शुरू कर बेशकीमती गार्मेंट निकालते हैं। अव्यद खनन करने के मामले में सक्ती के साथ कार्यवाही कर रही है। झालते हैं। झालते हैं। झालते हैं।